इस वक्त की एक अहम खबर आपको दे दें कि Janata Dal (United सरकार जो है बिहार में, उसे राष्ट्रीय जनता दल यानी लालू यादव का समर्थन मिल गया है। हाल ही में Nitish Kumar ने अपने पद से इस्तीफा दे दिया था और उसके बाद जीतन मांझी वहां के मुख्यमंत्री बने और अब आरजेडी ने अपनी तरफ से समर्थन दे दिया है। जाहिर है पूरे देश में इस तरह की राजनीति को भले ही जिस भी नजरिए से लिया गया हो, लेकिन बिहार में Nitish Kumar एक आखिरी फॉर्मूला आजमा रहे हैं। वो चाहते हैं कि सारी जो कथित सेक्युलर ताकतें होती हैं वो सारी एक साथ आ जाएं और उसके बाद बिहार में मजबूत सरकार वो बना सकते हैं। शायद बिहार में ये समझना होगा कि Nitish Kumar अगर आए थे तो कुशासन के विरोध में उन्हें मैंडेट मिला था। लालू यादव की पार्टी की सरकार थी उस वक्त और उसे नकार कर Nitish Kumar को अगर लोगों का भरोसा मिला था तो क्या वापस लालू यादव का समर्थन लेने से Nitish Kumar की सरकार वहां पर चल सकती है? इस जवाब का, इस सवाल का जवाब बिहार की जनता ही दे सकती है, चुनाव के दौरान ही दे सकती है। लेकिन क्या बिहार में एक प्लस एक दो है या फिर माइनस में उसका आंसर चला जाता है?